नमस्कार दर्शकों, मैं रवि पवार आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं हमारे चैनल पर। और आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि रत्न को, रुद्राक्ष को या कोई भी क्रिस्टल हो, उसको स्वयं सिद्ध अभिमंत्रित जागृत और प्राण प्रतिष्ठा कैसे किया जाता है। आपको किसी भी पंडित, ब्राह्मण या किसी भी ऐसे व्यक्ति की ज़रूरत नहीं लगेगी उसको आपकी चीज़ जो है, वस्तु जो है, उसको सिद्ध करने के लिए। आप खुद बहुत ही कम खर्च में आप इसे सिद्ध अभिमंत्रित कर सकते हैं। तो देखिए, जो विधि हम हमारे ज्योतिष केंद्र में, जैसा कि आपको पता ही है, सूर्य ज्ञान ज्योतिष केंद्र जो कि इंदौर मध्य प्रदेश में है, हम हमारे ज्योतिष केंद्र में जिस विधि को अपनाते हैं और आप लोग जो रत्न रुद्राक्ष लेते हैं हमसे, उसको हम जो सिद्ध अभिमंत्रित प्राण प्रतिष्ठा करके आपको देते हैं, वो किस प्रकार देते हैं, तो इस इस वीडियो में वही बताया जा रहा है। तो आप भी अपने धारण करी हुई चीज़ें जो पहले से धारण करी हुई है आपने उसको, या जो नई वस्तु आप धारण करने वाले हैं, नया रत्न रुद्राक्ष धारण करने वाले, उसको आप इस आसान सी विधि से सिद्ध अभिमंत्रित कर सकते हैं। तो देखिए, रुद्राक्ष का कोई भी एक दाना हो या रुद्राक्ष की माला हो या रत्न हो, कोई भी उपरत्न हो, तो आपको क्या करना है, सबसे पहले तो रुद्राक्ष की अगर आपकी माला है तो उसमें कुछ भी नहीं करना है, उसको ऐसे ही रहने दीजिए। अगर कोई एक दाना है तो उसको धागे में आप पिरो लीजिए, धागा थोड़ा सा लंबा रखिए, करीबन बारह चौदह इंच का। और कोई भी अंगूठी या पेंडल जिसको आपको धारण करना है तो उसको भी धागे में कर लीजिए। धागे में क्यों करना है, क्योंकि जो हम विधि बताने वाले हैं, अगर इस विधि में कहीं भी वो र, अगर कहीं भी अगर वो खो जाता है विधि करते समय, क्योंकि आगे जैसे जैसे आप समझेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि आपकी जो चीज़ें हैं वो इस जो विधि है इसको करने में गिर भी सकती है। तो धागे में रहने से आप उसे आसानी से ढूंढ लेंगे। तो आपको करना क्या है, सबसे पहले तो आपको कुछ सामग्रियों की ज़रूरत होगी, जैसे कि कुछ चीज़ जो जिस चीज़ को आपको सिद्ध करना है वो सिद्ध वो वस्तु आपके पास होना चाहिए। वो रत्न, उपरत्न, रुद्राक्ष, क्रिस्टल कुछ भी हो सकता है। और इसके अलावा अन्य सामग्री जो है वो है पंचामृत हमें लेना है, जैसे कि दूध, दही, घी, शक्कर या मिश्री लेना है, शहद लेना है और गंगा जल, इस तरह की चीज़ें हमें लेना है। और आपको अपने आसपास, घर के आसपास का कोई भी एक शिवालय ढूंढना है, शंकर भगवान का मंदिर होना चाहिए, वहाँ चले जाइए। ये जितनी भी सामग्री बताई है वो लेकर आपको वहाँ पे जाना है। साथ में एक लोटे का आप, एक लोटा जल भी आपको लेके जाना है। अब क्या करना है, सबसे पहले तो आप जो भी वस्तु आपको जो धारण करना है, जो आप चाहते हैं कि वो सिद्ध अभिमंत्रित हो जाए, तो आप उसको हाथ में रख के शंकर भगवान से प्रार्थना कीजिए कि इस वस्तु को मुझे धारण करना है और इसमें चाहता हूँ कि ये सिद्ध अभिमंत्रित जागृत और प्राण प्रतिष्ठित हो जाए। जिस ज, क्योंकि ऐसा हो जाएगा तो जब मैं इस वस्तु को धारण करूँगा अपने शरीर पर तो मुझे ग्रहों के अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। आप भगवान शंकर से ऐसी प्रार्थना कीजिए। प्रार्थना करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि भगवान को बताना है पहले कि हम जिस वस्तु को धारण कर रहे हैं उसका हमारा क्या कारण है, और ये सारी चीज़ें ईश्वर को पता होनी चाहिए। उसके बाद में उस वस्तु को आपको शिवलिंग के ऊपर रख देना है, ऊपरी जगह पर। देखिए जैसे कि इस वीडियो में दिख रहा है आपको, हमने कुछ मालाएं शिवलिंग पर अर्पित करी हुई हैं। वैसे ही आपका जो माला है तो माला तो आसानी से शिवलिंग के आसपास आ जाएगी, और जो आपका रत्न रुद्राक्ष है, देखिए अब धागे का रोल यहाँ पे शुरू हो जाएगा। अगर आप रत्न को रखते हैं तो जो हम आगे पंचरामत जो हम स्नान करवाएंगे भगवान शंकर को, तो उससे कई बार क्या होता है कि आपका जो रत्न वगैरह होता है वो नीचे गिर जाता है और घूम भी सकता है, क्योंकि ज़रूरी तो है ही नहीं कि जब मंदिर में आप जाएंगे तो सिर्फ आप ही रहेंगे, आपके साथ और भी लोग रहेंगे तो वो भी पूजा पाठ करते रहेंगे। तो आपकी वस्तु खोए ना, इसलिए उस धागे में आप जब उसको पिरो लेते हैं तो आपको वो मिल जाती है वापस आसानी से। और कई बार तो ये भी होता है कि जब हम रुद्राभिषेक करते हैं, यानी भगवान शंकर को जल चढ़ाते हैं, तो पानी के चिकनेपन के कारण वो वस्तु, वो अंगूठी, पेंडल नीचे गिर जाता है, तो धागे से क्या होगा, वो शिवलिंग पर अटका रह जाएगा, वो घूमेगा नहीं कहीं भी। अब आपको क्या करना है, आपकी वस्तु को शिवलिंग के ऊपर रख दीजिए, चाहे वो रुद्राक्ष की माला हो, रत्न हो, रुद्राक्ष पेंडल हो, कुछ भी हो। और आपको ये जो पंचरामृत हमने बताए थे, दूध, दही, घी, शक्कर, सभी से सभी को आप एक लोटे में मिला लीजिए। एक लोटे में, कटोरी में, किसी में भी आप मिला सकते हैं। उसके बाद आप बाबा को स्नान कराइए, बाबा को अर्पित करिए ये सारी चीज़ें। जब आप उन्हें अर्पित करें तो जो चीज़ आपको धारण करना है उसके ऊपर अर्पित करना है आपको, तो वहाँ से गुजर कर वो शिवलिंग पर अपने आप ही जा, जाती जाएगी। तो जो आपकी जो वस्तु है वो भी उसमें भी जान आती जाएगी, वो भी सिद्ध अभिमंत्रित और पवित्र और शुद्ध होती जाएगी। इसके बाद जब पंचरामृत से आप स्नान कर ले, करा लें, ओम नमः शिवाय का जाप आपको करते रहना है। उसके बाद में जो शुद्ध पानी का एक लोटा आप लेकर, जल का आप लेकर आए हैं, उसने उससे आप स्नान कराइए, वो भगवान शंकर को अर्पित कीजिए शिवलिंग पर। यहाँ पर भी आपकी वस्तु पर भी वो पानी गिरते जाना चाहिए। उससे स्नान कराने के बाद में उस वस्तु को आप शिवलिंग पर से उठा लीजिए, अपने हाथ में फिर से एक बार रखिए और भगवान से प्रार्थना कीजिए। नमस्कार की मुद्रा में भी कर सकते हैं या जैसे भी आप चाहें कि आज आपके, आपको साक्षी मानकर और आपके आशीर्वाद से आपके सामने ये वस्तु, यानी कि रत्न भी हो सकता है, रुद्राक्ष भी हो सकता है, मैं अपने इस इस कार्य के लिए अपनी इच्छाएं बोलना है, वहाँ पर जीवन की जो भी इच्छाएं हैं जिस कारण से आप धारण कर रहे हैं, और अपने जीवन की परेशानी बताना है जिस कारण से आप धारण कर रहे हैं, कि मैं इसे धारण कर रहा हूँ या कर रही हूँ और आज से आप मुझे आशीर्वाद प्रदान करें, आपका आपकी कृपा मुझ पर दे ताकि मेरे जीवन में ग्रह नक्षत्र मुझे अच्छे फल दे सके, मेरे बॉडी के सारे चक्र बैलेंस हो हो सके। और ऐसी प्रार्थना करने के बाद में उसको आपको वहीं पर बैठे-बैठे धारण कर लेना है, वहीं पर भगवान के सामने बैठे-बैठे। उसके बाद में वहाँ से उठ जाइए, जला आपका जो लोटा है उसमें जलाधारी से जो जल गिर रहा है उस जल को लीजिए। तीन बार आपको उस जल को पीना है और आँखों पे लगाइए, मस्तिष्क पे लगाइए। इस ऐसे करके आपने जो भी चीज़ आप लेके जाएंगे वो सिद्ध अभिमंत्रित अपने आप हो जाएगी, पहली बार में ही हो जाती है। और देखिएगा आप कि जो भी चीज़ें आपने अभी तक पहले से पहनी हुई हैं वो अगर काम नहीं कर रही है तो अब देखिए कितनी तेज़ी से वो काम करने लग जाएगी, क्योंकि वो सिद्ध अभिमंत्रित जागृत और प्राण प्रतिष्ठा उसके अंदर हो चुकी है, तो अब वो बहुत तेज़ी से काम करेगी। और अगर आप कोई नई वस्तु पहनने वाले हैं, नया रत्न रुद्राक्ष पहनने वाले हैं, तो वो भी बहुत तेज़ी से काम करेगा और आपको योगकारक परिणाम ही मिलेंगे, मारक परिणाम नहीं मिलेंगे। तो ये विधि होती है, ये हमारे ज्योतिष केंद्र में हम ज़रूर से अपनाते हैं। जो रुद्राक्ष हमारे आते हैं, चाहे वो रुद्राक्ष की माला हो चाहे दाने हो, उसकी पूजा पहले ही कर ली जाती है आपको देने से पहले। और जो आपके रत्न रत्न बनते हैं, अंगूठियाँ बनती हैं, तो उसकी जो रत्नों की पूजा भी हम एक बार पहले ही कर लेते हैं। और हमारी कोशिश रहती है कि आपको जब देने वाले हों तो उसके पहले भी एक बार उसकी पूजा कर ली जाए, ऐसा हम विधि करते हैं। तो ये जो विधि है ये आप अपनी नई वस्तु के साथ कर सकते हैं और आप आपकी पुरानी वस्तु के साथ भी कर सकते हैं। अब देखिए जो धारण करी हुई पहले वाली वस्तु है उसको उसके साथ कैसे करना है। आपको वो वाली चीज़ें उतारना है और उसको सबसे पहले साफ़ पानी में उसको शुद्ध कर लीजिए। उसके अंदर कोई मल लगा हो, मैल जम गया हो, कोई भी किसी भी तरह का कुछ गंदगी जम गई हो तो उसको आप साफ़ कर लीजिए पहले। और उसके बाद नल के नीचे जो पानी प्रेशर वाला होता है उससे आप धो लीजिए। उसके बाद उसको गंगा जल से एक बार स्नान कराइए। उसके बाद आपको शिवलिंग पर रखना है, ऐसे ही नहीं रख देना है, निकाला शरीर से निकाला और रख दिया। उसको आप शुद्ध करके रखिए, करिए और फिर उसके बाद उसको रखना है। इसके बाद में आपको ये जो विधि है ये आप शुरू में भी कर सकते हैं और चाहे तो हर महीने भी कर सकते हैं, छः महीने में एक बार भी कर सकते हैं, साल भर में एक बार भी कर सकते हैं। आप देखेंगे अगर आप एक महीने में एक बार कर सकें, आप कोई भी एक डेट फिक्स कर लीजिए, तो आप देखेंगे कि आपकी जो चीज़ें हैं वो ज़्यादा तेज़ी से काम करना शुरू कर दिया है उन्होंने और बहुत ही अच्छे रिजल्ट आपको मिलना उसके शुरू हो गए हैं। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जो हमारा शिवलिंग होता है वो शिवलिंग में इतनी शक्ति होती है कि कोई भी चीज़ को वो सिद्ध अभिमंत्रित कर देता है, कर देते हैं। और यहाँ तक कि ये भी देखा गया है कि आपने अगर कोई रत्न रुद्राक्ष पहना है और अगर आप अपने हाथों से भगवान शंकर का जलाभिषेक करते हैं और शिवलिंग को स्नान कराते हैं, दोनों हाथों से शिवलिंग को स्पर्श करते हैं, तो आपकी पहनी हुई चीज़ों में भी जान आ जाती है, वो भी सिद्ध अभिमंत्रित होकर अच्छे से काम करने लग जाती है, चाहे कोई आपने धातु पहनी हो, रत्न पहना हो, रुद्राक्ष पहना हो, कुछ भी।
तो इस तरीके से रुद्राभिषेक विधि इसको बोलते हैं। रुद्राभिषेक विधि से हम कई सालों से चीज़ों को सिद्ध अभिमंत्रित करते आए हैं। इस वीडियो में आप यही देख रहे हैं कि किस तरीके से रुद्राक्ष भी सिद्ध हुए हैं, रत्न सिद्ध हुए हैं। हमने पहले भी सिद्धि पूजा के वीडियो बनाए हुए हैं। इसके बाद इस तरीके से आप पूरा काम ये कर सकते हैं। और आपको थोड़ा सा डिटेल में और ज़्यादा बता देते हैं। अगर आपको और ज़्यादा अच्छे से और ज़्यादा शक्तिशाली चीज़ चाहिए तो आप रत्न को, रुद्राक्ष को जो भी आप मंदिर से लेकर आए हैं, जब आपकी वो वहाँ पे विधि हो जाए तो जो हमने आपको बोला था कि उसको वहीं धारण कर लीजिए, आपको धारण नहीं करना है। आप ये दूसरी प्रोसेस है, आप चाहें तो पहली प्रोसेस कर सकते हैं मंदिर में ही धारण करने की, और आप चाहते हैं कि और ज़्यादा शक्तिशाली हो जाए तो आप उस वस्तु को लेकर आ जाएं। आपको साथ में मंदिर से ही या फिर बाज़ार से ख़रीद के धतूरा और बेलपत्र लेके आना है, जो कि भगवान शंकर को अर्पित किया हुआ हो। आपकी वस्तु लेके आइए और बेलपत्र और धतूरे के साथ में, धतूरा ना भी हो तो बेलपत्र चल जाएगा। बेलपत्र के नीचे उस वस्तु को आप दबा दीजिए, आपका चाहे रत्न हो चाहे रुद्राक्ष हो, और दबाने के बाद 24 घंटे आप छोड़ दीजिए और उसके बाद में 24 घंटे बाद उसको पहन लीजिए, उसमें और ज़्यादा शक्ति आ जाएगी। अब इसको ऐसे करना है कि मान लीजिए बुधवार को आपको पन्ना रत्न पहनना है तो ये विधि आपकी मंगलवार के दिन हो जानी चाहिए या मंडे को हो जानी चाहिए, क्योंकि सोम सोमवार जो होता है भगवान भगवान शंकर का दिन होता है। तो आप इसको जो बुधवार आएगा तब तक आपकी चीज़ तैयार हो जाएगी। तो अगर आपको किसी पर्टिकुलर कोई दिन पे करना है तो आपको पहले से इसकी तैयारी करना होगी। एक बार आप करके देखिए, आपको बहुत चमत्कारी रिजल्ट मिलेंगे। इस वीडियो में जितने भी आप ये मालाएं देख रहे हैं और ये रत्न वगैरह हैं, ये सब के सब सिद्ध अभिमंत्रित करे हुए हमारे यहाँ से आपको दिए जाते हैं इसी विधि से, चाहे छोटा दाना हो चाहे बड़ा दाना हो। अभी आपने इस वीडियो में पहले भी देखा होगा कि किस तरीके से बेलपत्र के नीचे हमने आ, कुछ रुद्राक्षों को दबा दिया है 24 घंटे के लिए। तो इस तरीके से भी कर सकते हैं। जैसी आपकी सहूलियत हो, जैसी सरलता आपको लगे, आप स्वयं सिद्ध कर सकते हैं अपने रत्न, रुद्राक्ष, क्रिस्टल सभी चीज़ों को। एक बार ये विधि करिए और अपने जीवन में आनंद लीजिए उस चीज़ को पहनने का, और भगवान शंकर की कृपा आपको मिल जाएगी, उनका आशीर्वाद मिल जाएगा। शिवलिंग में बहुत ज़्यादा शक्ति होती है और ये आपकी सारी नकारात्मक ऊर्जा को ख़त्म कर देता है। जैसे ही आप शिवलिंग पर जल अर्पित करते हैं और शिवलिंग का स्पर्श करते हैं, आपकी सारी नकारात्मक शक्तियाँ जो भी आपके शरीर में, मन में, दिमाग में हैं, वो ख़त्म हो जाती है और हमें आशीर्वाद मिलता है। तो इस वीडियो में इतना ही था। बहुत सरल सी विधि है ये, आप करके देखिए, आपको किसी भी ब्राह्मण पंडित को कोई दक्षिणा देने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। जातक खुद, यजमान खुद अपनी चीज़ को सिद्ध अभिमंत्रित करके उसे धारण कर सकता है। पवित्रता का ध्यान रखिएगा। जब आप मंदिर जाएं तो आप स्नान करे हुए होना चाहिए और पंचरामत ज़रूर से लेके जाइए वहाँ पे और इस विधि से ये पूरा आपके रत्न रुद्राक्ष को सिद्ध करके देखिए। तो इस वीडियो को यहीं पर विराम देते हैं। ये वीडियो को आप शेयर भी कर दीजिएगा, बहुत सारे लोगों को शेयर कर दीजिएगा, ताकि जो लोग बिना सिद्ध अभिमंत्रित करे हुए रत्न रुद्राक्ष पहने हुए हैं अभी तक और उनके वो काम नहीं कर रहे हैं उनके शरीर पर, तो उनको भी ये जानकारी मिल जाएगी कि रुद्राभिषेक विधि द्वारा भी हम हमारे रत्न रुद्राक्ष को सिद्ध अभिमंत्रित कर सकते हैं और उनके जीवन में उनको लाभ मिलना शुरू हो जाएगा। अगर आपके वजह से किसी व्यक्ति को लाभ मिलेगा तो उसका पुण्य आपके खाते में भी आता जाएगा। और आप एक बार ये विधि करके देखिए और आनंद लीजिए अपने जीवन में। किसी भी तरह का रुद्राक्ष एक से लेके चौदह मुखी तक कोई भी रत्न उपरत्न खरीदने के लिए, प्राप्त करने के लिए आप हमसे संपर्क कर सकते हैं हमारे व्हाट्सएप नंबर, कॉल नंबर पर, जो कि स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रहा है। कोई भी रत्न रुद्राक्ष हमारे यहाँ से जब जाता है आपको, तो वो इसी तरीके से सिद्ध अभिमंत्रित होके जाता है और जिससे कि जल्दी जल्दी रिजल्ट आने लग जाते हैं। रिजल्ट देखने के लिए आप हमारी वेबसाइट पे विजिट कर सकते हैं W W W dot R S P astro dot com. वहाँ पर एक फीडबैक का कॉलम बना हुआ है, कस्टमर फीडबैक का, और देखिए आप कि हमारे यहाँ से जो रत्न रुद्राक्ष आप लोगों को दिए जाते हैं वो किस तरीके से आप लोगों का जीवन बदल रहे हैं। वहाँ पर ढेर लगा हुआ है फीडबैक का, बहुत सारे फीडबैक व्हाट्सएप के स्क्रीनशॉट आपको देखने को मिल जाएंगे। तो वो इतने सारे रिजल्ट क्यों आए हैं व्यक्तियों को? क्योंकि हमारे यहाँ से जो भी चीज़ें जाती हैं वो सारे सिद्ध अभिमंत्रित करी हुई जाती हैं, तो वो व्यक्ति पर जल्दी जल्दी काम करना शुरू कर देती है। सामान्य, बिल्कुल बिना सिद्ध करी हुई बिल्कुल सामान्य चीज़ हमारे यहाँ से कोई भी नहीं मिलती आपको। सिद्ध अभिमंत्रित करी हुई चीज़ें जो होती हैं वो बहुत तेज़ी से काम करती हैं, चाहे वो आप खुद कर लें या आप कहीं से सिद्ध करी हुई पहन लें। तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं रत्न रुद्राक्ष क्रिस्टल के लिए। जन्म कुंडली हस्तरेखा अध्ययन के लिए, फेस रीडिंग, ओरा रीडिंग और कलर थेरेपी अध्ययन के लिए भी व्हाट्सएप पर संपर्क कर सकते हैं। तो ये विधि आप करिए और अपने जीवन में आनंद लीजिए। ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।